इक्पर के बारे में पड़ाते हो तो अध कर को पड़ा तो अधना महारा का सामना नहीं कर पाया प्रताप महान है सिकंदर महार नहीं है पौरस महान है क्यों नहीं है' करें हम लोग नहीं पढ़ रहे हैं हम लिखे की जहनती क्यों नहीं मनाते हैं जागना चाहिए हमें कुछ को बचाने के लिए आगे आना चीए बहुत है अच्छा फैसला है देखे था यह बहुत लेड़ हुआ है लेकिन जब भी देर आए दुरस्ता है ठीक है आप यह पढ़ाएंगे बाबर महान है अकबर महान है तो मुझे बताई बाबर का और अकबर का क्या योगदान है हिंदूस्तान के सिर्फ लूट फाट और चोरी डगेती यही तो काम था उनका यह कोई राजा नहीं थे इन्होंने सिर्फ आतंक मचाया ठीक है तो आप वह पढ़ाओ नहीं कि बापर ने इतना आतंक मचाया अकबर ने इतना आतंक मचाया मैं आपको आर्केयोलोजी का लाविडेस लेता हूं अकबर का जो गुरू था जा ना आप सूच को ठीक है वह जब अकबर से यसे कहके चला अकबर ने उसको निकाल देख भी आप जाए मैं सत्ता समालोंगा जब वह गुजरात के पाटन के अंदर पहुंचा जहां पे सस्त्रलिंग तालाब है जहां पे 1000 सिव मंदिर का एक ता उस तालाब के अंदर जो नौका विहार करा तव वहां की एक कन्या के साथ उसने छेड़ खानी कि उसका रेप किया बैराम खान ने ठीक है यह आर्कियोजिकलसर्विझ अब कि जब उसने उस कन्या के साथ बत्तमी जी की तो वहां के राजपूतों ने बहराम खान का कतल कर दिया उसका बदला लेने के लिए अकपर ने आगरा से फॉज बेजी और वो चपनेकर का जो तलाब था जिसमें सहस्रिंग एक हजार सिवलिंग का जो मंदिर था उस तलाब के के बाद उसने उसको जामी मस्जीद में कर दिया क्या बताएंगे यह अगर मैं यह बात आप बोल रहे हो तो मैं आप से जानना चाहूंगा इसमें क्या दिख रहा बताईए राणी की वाओ ठीक है यह राणी की वाओ ठीक है यह भी गार दीके इसके अंदर विश्णु भगवान के दस अउतालों का मंजर है ठीक है यह मोदी जी ने चपा है इसको ठीक है क्यों चपा कि यह भारत का इतियास है ठीक है ना की अकबर महाने ना की बाबर महाने लेकिन बारत का सही इतियास है यह जो आर्के लोजिकल ए देशवासी में खास करके हमारा जो बटवारे का कि भाई मतलब वह मतलब वी स्टाप्स का वो धर्म से आता है वह यह सबसे बड़ी चीज है पहले इसको ठीक किया जाए बटवारा यह एक्टॉल में हम लोग आपका मैंडसेट यह हो चुका है ठीक है कि भाई मतलब वह इस त जब खे लुक्त वर में सेंटान में बात निकल को वार लो खेटर यह बम्र को सकता हुआ है उसके बार उससे मैं कुछ नहीं बॉल सकता हूं जब अब इसके बारे में मैं कहीं पे नहीं लिखा है कि दूसरे धरम को खतम करो इसलाम में यह लिखा है अगर कोई धरम है दूसरे धरम को रेस्पेक्ट करो बुद्ध की बात क्या है यहूदी उसको कहते है जो इसलाम को नुक्सान पहुंचा है इसलाम में बुद्ध परस्ती वह नहीं है तो फिर यह मंदिर क्यों तोड़ा गया यह भी मत भूला जाए कि लाल किला कौन बनाया तो नाम जाएं लाल किला को मनाया थाल गाल कौन है को emergency तो इसलाम में यह रहा है यह नीं इत्याज वह बात ह्लाग है जो सचाई है वह जानौ पर नहीं सचाई एंथे पर इस Board किस ने छलार किला हो ना ऑन चाला मंद बनाया न पर अगरहरों के मारा जाने इंच कंधे यह क्लियर क्यों चै Lindsay और मैं जैबूर से हूँ और मैं उसी कच्छावा डाइनेस्टी का वंसरी दूसरी बात अब बात आती इस्लामी स्टोर सनातन संस्कृति को एक क्लियर बात है मुहमत साब का जनम कितने साल पहले हुआ सनातन संस्कृति कब से हैं नो दस अजार पांच हजार साल तो महा बारत को हुए हैं बावन सो साल का जनम उन से पहले है मुगलों का कैसे हुआ मुगलों का हुना ने इतियार को इस ने पढ़ तर्ष के रहे हैं और भारत कियो पढ़ाय गया गलत है आपकी रम्यारी ऐ है परताप हम लोग निफ पढ़ रहे हम लिखे ना प्रताप की सुरकार क्या कर हूं हमें क्थ को आगया चाहिएए हमें धूष स吧 सबसे बड़ी चीज है यह सुधार किसी राजा और महराजा से नहीं होगा यह सुधार हम और आप से होगा अकबर के बारे में पढ़ाते हो तो अकबर के हरम के बारे में पढ़ाओ कि बारे में क्यों नी पढ़ाते हो आप पढ़ाओ ना उनके बारे में क्यों नी पढ़ाते हो कि अकबर महराना का सामना नहीं कर पाया तो उनको सरक्ष्ण देने वाली राजनेतिक ताकते हैं चाहिए वो कोई भी हो सकती है नाम लेने जाने की ज़रूत नहीं है लेकिन हमें यह याद रखना चाहिए कि आज से पहले सासन किसका आपको देखना होगा क्या सही नहीं मान रहा है जैसे कि भाई साब ने जो बोला ना कि मतलब लोगों का जो इसलाम गर्दन पे तलवारे रख करके कराई जाती थी यह गलत है यह